तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ यहाँ पे तीन कंपनी की तरफ से हायरिंग निकली है और अगर आप प्रोजेक्ट इंजीनियर रोल पे इन्फोसिस में अगर आप बिल्कुल भी सेलेक्ट नहीं हो पाए तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। मैं आपको बताने वाला हूँ कि इस कंपनी में आप किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, क्या एलिजिबिलिटी Criteria है, तो सब कुछ अच्छे से देख लीजिए, फिर जा करके अप्लाई कर दीजिएगा। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे अब की बार 23 बैच के लिए भी यहाँ पे इंटर्नशिप आई है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। 2022 बैच के लिए भी अपॉर्चुनिटी है, 21 बैच के लिए भी बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो सारी चीज़ें यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अगर अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो दोस्तों टेलीग्राम चैनल भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे अगर पहली बात करें, जो यहाँ पे पहली कंपनी है वो Mindfire Solution है और एसोसिएट सॉफ्टवेयर इंजीनियर रोल के लिए हायर कर रही हैं। और एक्सपीरियंस की बात करें तो zero to one year of experience है, मतलब कि 2022 और 2021 बैच यहाँ पे एलिजिबल होने वाले हैं। और लोकेशन की बात करें तो भुवनेश्वर, दिल्ली एनसीआर, रिमोट वर्किंग भी दोस्तों यहाँ पे अवेलेबल है। और यहाँ पे अगर हम लोग बात करें exposure to H T M L, C S S, JavaScript, TypeScript and React J S, Angular, required skills है, good to have knowledge of back end technologies, Python, Java, dot net, Node JS, exposure to SQL है, ठीक है, और एक्सपोजर टू गिट, गिटहब है, ठीक है, बिट बकेट और सिमिलर एससीएम टूल्स है। और बीटेक और एमटेक कंप्यूटर साइंस और IT 2021 2022 preferred with 6 month internship done, ठीक है। तो ये दोस्तों यहाँ पे होने वाली है। अगर आप बात करें तो दोस्तों यहाँ पे इन्होंने कोई भी Criteria मेंशन नहीं किया है, बस आप यहाँ पे 2021 और 2022 बैच यहाँ पे होने चाहिए और बीटेक और एमटेक कंप्यूटर साइंस और IT sector में होने चाहिए, तो यहाँ पे आप एलिजिबल होने वाले हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप एलिजिबल हैं तो आप अप्लाई ज़रूर करिएगा, बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है ये दोस्तों, आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़नी है। एसोसिएट सॉफ्टवेयर इंजीनियर की जॉब है। अब दोस्तों यहाँ पे सेकंड बात करने वाले हैं सॉफ्टवेयर डेवलपर समर इंटर्नशिप है 23 बैच के लिए। और रोल की बात करें तो दोस्तों सॉफ्टवेयर डेवलपर रोल के लिए है, skill set C, C plus plus, Java है और ईयर ऑफ ग्रेजुएशन 2023 batch only. अब दोस्तों यहाँ पे जो इनके लिए इंटर्नशिप निकाली है, अगर ये सक्सेसफुल कंप्लीशन कर लेते हैं इंटर्नशिप का, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इनको कंप्लीट फुल टाइम मिलने वाली है। ऑप्शन आप देख सकते हैं चेन्नई वगैरह है, ठीक है। तो आप यहाँ पे जाकर के अप्लाई कर दीजिएगा अगर आप एलिजिबल हैं तो। You must be a college student who will be graduating in 2023 in order to apply for this internship. तो आप जरूर जाके अप्लाई करिएगा। This will be a summer internship and eligible candidate will be pre final year student होना चाहिए and we expect will be eligible for a full time opportunity भी दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। तो अगर दोस्तों यहाँ पे आप 2023 बैच है तो आप भी अलर्ट हो जाइए, आपके लिए भी जो कंपनीज की जो हायरिंग है वो दोस्तों यहाँ पे आना स्टार्ट हो जाता है जब आप प्री फाइनल ईयर में होते हैं, तो आप जाकर के यहाँ पे फॉर्म फिल करके अप्लाई ज़रूर कर दीजिएगा, बहुत ही अच्छी हायरिंग है। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं Capgemini hiring tech geeks off campus drive April 2022 batch यहाँ पे है, आप देख सकते हैं। CTC offered INR twelve thousand stipend for the first six month मिलेगा। सिक्स मंथ के बाद दो सौ थ्री पॉइंट एट एलपीए मिलेगा। सैलरी प्लस ट्वेंटी फाइव की retention bonus on completion of one year पे आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड मिलता है बोनस। और ट्रेनिंग पीरियड की बात करें तो सिक्स मंथ का यहाँ पे ट्रेनिंग पीरियड होने वाला है। और सर्विस एग्रीमेंट की बात करें ऑन पोर्टेबल बेसिस ट्वेंटी फोर मंथ का यहाँ पे आपको सर्विस एग्रीमेंट है। लोकेशन बैंगलोर है, वर्क फ्रॉम ऑफिस से करना पड़ेगा। स्किल सेट दोस्तों Linux internal concept C programming है। एलिजिबिलिटी Criteria की बात करें तो B B tech twenty one batch यहाँ पे एलिजिबल होने वाला है। और परसेंटेज कट ऑफ देखेंगे तो सिक्सटी परसेंट इन ग्रेजुएशन टेंथ और टेंथ ट्वेल्थ में भी होना चाहिए। और certified embedded C C plus plus added advantage, अगर आपके पास सर्टिफिकेट है सी प्लस प्लस का तो ये भी एक एडवांटेज है। तो ये दोस्तों टेक्निकल स्किल्स रिक्वायर्ड है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो online test, aptitude and reasoning होगा, सी प्रोग्रामिंग होगा, फिर टेक्निकल इंटरव्यू होगा, फिर एचआर डिस्कशन होगा। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी, अगर आप ट्वेंटी वन बैच के हैं तो दोस्तों यहाँ पे आप एलिजिबल होने वाले हैं और अच्छी अपॉर्चुनिटी है, जा करके दोस्तों यहाँ पे अप्लाई ज़रूर करेगा, आपके लिए भी बहुत ही अच्छी हायरिंग है। तो दोस्तों यहाँ पे तीन कंपनी की तरफ से हायरिंग है, अप्लाई कर दीजिएगा। और दोस्तों अगर अभी तक आपका प्लेसमेंट नहीं हुआ है तो सारी हायरिंग दोस्तों आपको एकदम अलर्ट रहना है और अप्लाई करते रहना है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करके टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।